Hi friends, law of attraction हो या नॉर्मल लाइफ हो, कोई हमें दिल से याद कर रहा है, कोई हमें याद कर रहा है, सिर्फ याद कर रहा है, ये कैसे पता चलेगा हमें? क्या-क्या निशानियां हैं इसकी? सबसे पहली चीज़ जो आप लोग नोटिस करना शुरू करोगे, एक तो हो सकता है मे बी वो आपके सपने में आना शुरू हो जाए। किसी भी तरह से आप उनका सपना देखने लगो तो भी ये इंटीमेशन ही है कि वो आपको याद कर रहे हैं। सी होता क्या है, जब हम किसी को एकदम से याद करते हैं या किसी को दिल से याद करते हैं, याद करना भी अलग-अलग है। जब आप Love Relationship में हो तो आप बहुत ही दिल से याद कर रहे हो, ठीक है। जब आप ऐसे किसी को याद कर रहे हो किसी कारण से, किसी भी वजह से, आ, कोई आपका हो सकता है किसी से कोई लेन देन हुई हो और उसकी वजह से आप किसी को याद कर रहे हो, ठीक है। लेन देन मतलब पैसों का लेन देन या फिर और कोई वजह, ठीक है, या काम से रिलेटेड आप किसी को याद कर रहे हो, किसी भी वजह से आप किसी को याद करते हो तो आपकी वाइब्रेशंस उसी तरह की उसी तरह की फ्रीक्वेंसी यूनिवर्स में ट्रांसमिट होती है, इस पूरे एनवायरनमेंट में रहती है। अब क्या होता है, हम सब एनर्जीज हैं, जितने भी हम बॉडी हैं, यहाँ पे सोल है हमारा, हम सब एनर्जीज हैं, राइट। तो जो भी वाइब्रेशंस आती हैं वो सब हम एब्जॉर्ब करते हैं। अब क्या होता है, जब आपने किसी को याद किया तो आपने वही एनर्जी, वही फ्रीक्वेंसी वहाँ ट्रांसमिट करनी शुरू कर दी और सोल एंड हार्ट से कनेक्शन होता है, ठीक है। अच्छा, अब याद करने से यहाँ पे कुछ लोग ये सोचेंगे कि जब याद कर रहा है, अगर इतनी ही याद आ रही है तो कॉल क्यों नहीं कर रहा। वो डिफरेंट है। याद आने के बाद एक्शन लेना डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है। आपकी याद आने से ज़रूरी नहीं है कि अगर आ, किसी को आपकी याद आ रही है तो वो फटाक से आपको फ़ोन करना शुरू कर दे, नहीं, ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, क्या है ही नहीं। याद आना एक बात है और याद ज़रूर आता है। कैसे पता चलेगा आपको? एक जो मैंने बताया कि सपने में आना, दूसरा आपको उनके नाम दिखाई देने लगेंगे, ठीक है। ये सब यूनिवर्स की तरफ से एक साइन है, because आपको कोई नहीं बता सकता कि आप वो आपको याद कर रहे हैं, ठीक है। तो जिस इंसान के बारे में आप याद कर रहे हो ये उनको होने लगेगा, उनको आपके बारे में कुछ यादें आने लगेंगी, आप में भी उनके सपने में जाने लगोगे। हो सकता है आपका नाम उनको बार-बार कहीं दिखाई देने लगे, ठीक है। लेकिन जब वो आपको याद कर रहे हैं, वो पूरे दिल से आपको याद करने लग गए तो आपको उनका नाम दिखने लगेगा, ठीक है। ज़्यादातर होता है जब आप Love vibration भेजते हो तो अपने पार्टनर्स के नाम देखने लग जाते हो, क्योंकि आपने वाइब्रेशंस भेजी हैं, यहाँ से पॉजिटिव वाइब्रेशंस भेजी हैं, तो वहाँ पे डेफिनेटली आपकी याद तो आ ही रही है। जब याद आ रही है तो उनके नाम भी दिखेंगे आपको, ठीक है। उनके, उनसे, उनके रिलेटेड जो बर्थडेज हैं, मतलब उनके जो बर्थडेज हैं वो डेट्स आपको दिखने लगेंगे। यूनिवर्स का हमसे कनेक्ट करने का सबसे इंपॉर्टेंट और, अ, सबसे एफिशिएंट I would say जो माध्यम है वो है नंबर्स।
हम सब जानते हैं एंजल नंबर्स हैं और भी नंबर्स हैं, तो उसी तरह से डेट ऑफ बर्थ है, आपको अपने पार्टनर के डेट ऑफ बर्थ दिखेंगे, ठीक है। कभी-कभी क्या होगा, एकदम से आपको लगेगा कि उनकी खुशबू मुझे आ रही है। खुशबू मीन्स हर इंसान एक परफ्यूम, एक ऑर्डर, एक बॉडी ऑर्डर, डिओड्रेंट, कुछ भी जो भी हम अप्लाई करते हैं, एक खुशबू हर इंसान की रहती है, ठीक है। वो खुशबू आपको एकदम से कभी-कभी ऐसा लगेगा कि मुझे उनकी खुशबू आ रही है, ओके। सो ये सब चीज़ें ऐसा नहीं है कि आप लोग सोचो कि ये बनाई हुई है, नहीं, these are all related to vibrations और यूनिवर्स से और एनर्जी से कनेक्टेड हैं। जिनको बिलीव है, ट्रस्ट है, वो बहुत अच्छे से समझ सकते हैं इन सब चीज़ों को कि यस ऐसा होता है, ठीक है। और एक चीज़, एकदम से बातें हो रही होती हैं या फिर और आप ब्लॉक हो जाते हो, ब्लॉक कर दिया आपको, ठीक है, तो आपको लगता है कि अब तो उसने मुझे याद ही नहीं करना, ब्लॉक कर दिया। इस चीज़ को भी अपने दिल से क्लियर कीजिए। हम इंसान को या चीज़ों को ब्लॉक कब करते हैं? जब वो चीज़ बहुत ज़्यादा हमें परेशान कर रही है, जब बहुत ज़्यादा हम उससे भागने की कोशिश में रहते हैं, तब हम चीज़ों के आगे दरवाज़ा बंद करते हैं, ब्लॉकेजेस लगाते हैं, मतलब हम खुद को अब उससे रोक रहे हैं। तो इसका ये मतलब नहीं होता कि ब्लॉक कर दिया तो अब तो वो मुझे बिल्कुल ही भूल गया, नहीं, इतनी ज़्यादा आप उसकी यादों में हो, इतना ज़्यादा आप उसके जहन में हो, उसके माइंड में हो कि उसने आपको वहाँ पे स्टॉप करने के लिए आ, ब्लॉक किया हुआ है। तो उसको भी आप एक तरह से पॉजिटिवली ले सकते हो कि ये ब्लॉकेज क्रिएट जो हुआ है, ये ब्लॉक जो किया है मैसेजेस में, वो भी इसीलिए है क्योंकि आपकी याद उसे जीने नहीं दे रही, उसे इतना परेशान कर रही है, राइट। ये हो गया। अच्छा, अब बहुत दिनों से ब्लॉक्ड हो और एकदम से अनब्लॉक हो गए हो, तब क्या हुआ है? तभी भी यही हुआ है कि आपकी याद अगेन वहाँ पे इतना ज़्यादा उनको आ, क्या बोलूँ मैं, याद इतना ज़्यादा परेशान कर रही है, इतना ज़्यादा उन्हें फीलिंग्स इमोशंस से कनेक्ट हो पा रहे हैं कि उन्होंने फिर आपको ब्लॉक से अनब्लॉक किया है, ओके। तो अनब्लॉक भी तभी किया है उन्होंने, राइट। सो ये सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं एक दूसरे के साथ। जब अनब्लॉक हो जाते हो, ब्लॉक हो जाते हो, तो आप लोग बहुत बहुत डेस्परेट हो जाते हो, बहुत परेशान हो जाते हो। मत हो, सिर्फ इतना सोचो कि हाँ अब याद आ रही है, अब याद बहुत ज़्यादा आ रही है, ओके। जब बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को हम you know अपनी लाइफ में एकदम ऐसा लगता है कि अब इसके बिना तो रहना ही पॉसिबल नहीं हो रहा, इससे कट डाउन करना है, तब हम ब्लॉक करते हैं। जब याद बहुत ज़्यादा आने लगती है तो फिर थोड़ा सा हल्का सा रास्ता खोलते हैं कि हाँ चलो ठीक है, ओके, तो फिर अनब्लॉक हो जाता है। तो ये है। और इसके अलावा यस, जो बहुत आ, मैं बोलूँ कि बहुत टॉप लेवल पे है कि जब बहुत याद आई तो ऑब्वियसली कांटेक्ट करेंगे, बात करेंगे, या आपके फ्रेंड से आप लोगों के बारे में कुछ कुछ पूछेंगे, ठीक है, तो तब भी समझिए, क्योंकि हम हमारी क्या आदत होती है, जब हमें डायरेक्टली हमें किसी को कांटेक्ट नहीं करना है तो हम उनके फ्रेंड से बातें करना शुरू कर देते हैं, उनके रिलेटिव से बातें करना, मतलब जो लोग उनको जानते हैं उनसे डिस्कस करेंगे, बातों बातों में आपके बारे में पूछने की कोशिश करेंगे, ओके, तो तब भी पता चलता है कि हाँ याद आ रही है। अगर वो फ्रेंड आपसे कनेक्टेड है और आपको बता रहे हैं, तो अगर कॉन्वर्सेशन में आपको पता चल रहा है तब भी आप मानेंगे कि याद आ रही है।
ये सारे साइंस हैं याद आने के, ओके। तो आ, होता क्या है कि जब आपको अपने पर्सन, Kisi Ko Apki Yaad Aa Rahi Hai, राइट, या आपको किसी की याद आ रही है, सारी सारी चीज़ें यहाँ पे याद से रिलेटेड है और याद आती है, हंड्रेड परसेंट आती है। आप कभी नहीं सोच सकते कि कोई इंसान किसी को कंप्लीटली भुला दे, कोई कभी किसी को भुला सकता ही नहीं है, ओके। हमेशा माइंड में रहते हैं हम लोग, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन रहोगे आप लोग वहाँ पे। लेकिन हाँ, ये अलग बात है कि याद आने के बावजूद सामने वाला एक्शन लेना चाहता है कि नहीं, वो वो एक एक बिल्कुल डिफरेंट जोन है, वो उसको कनेक्ट मत करिए अपनी यादों से। कभी ये मत सोचिए कि मैं किसी को याद नहीं आ रही हूँ या कोई मुझे याद नहीं कर रहा है, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर आप लोग कभी Relationship में रहे हो, कभी आप लोग कनेक्टेड हो एक दूसरे के साथ, डेफिनेटली हर दिन में, हर दिन हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रही हूँ कि आप लोग ज़रूर उन्हें याद आ रहे हो, उनके माइंड में घूम करके एक बार दो बार तो ज़रूर चले आते हो, ठीक है। वो अलग बात है कि वो आ, इस चीज़ के लिए इनिशिएटिव क्यों नहीं ले रहे, क्या बंधन है उनके पास, क्या रुकावटें हैं जिनकी वजह से हो सकता है फैमिली इश्यूज हो, हो सकता है कुछ और हो जिसकी वजह से वो आपसे कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, राइट। पर याद तो हंड्रेड परसेंट आ रहे हो, इतना ध्यान रखना आप लोग। और इस चीज़ को एंजॉय करिए, इस चीज़ के साथ हैप्पी रहिए। वाई? बिकॉज जब आप हैप्पी रह करके और उस टाइम पे और भी ज़्यादा तेज़ से वाइब्रेशंस भेजोगे तो वो कनेक्ट होगा, एंड कनेक्ट होने के बाद यस स्ट्रेंथ भेजो उनको, send them strength so that वो वहाँ एक्शन ले पाएँ आपसे कनेक्ट करने के लिए, आपको कॉन्टैक्ट करने के लिए, ठीक है। उनके पास अगर कोई मजबूरी है तो उस मजबूरी से वो बाहर निकल पाएँ और बाहर निकल करके फिर आपसे संपर्क बनाएं, आपसे बातें करें, किसी भी तरह से इनिशिएटिव लें आपके लिए, ठीक है। बट इस आ, खुशी में हमेशा रहिए कि आपकी याद हमेशा है वहाँ पे, हमेशा हमेशा है आपकी याद वहाँ पे। एक आम इंसान जब हम रास्ते पे चलते हुए किसी को ऐसा कुछ अजीब सा देख लेते हैं, वो हमारे जहन में रह जाता है, वो भी कभी-कभी हमें याद आ जाता है जब हम नॉर्मल बातें कर रहे होते हैं। तो ये तो आप लोग Relationship में हैं, इमोशंस एक्सचेंज हुए हैं, फीलिंग्स एक्सचेंज हुए हैं, और इतना भरा, मतलब जो बहुत इम्पॉर्टेंट और ब्यूटीफुल जो प्यार से भरा हुआ मोमेंट था वो सब आपने एक्सचेंज किया हुआ एक दूसरे के साथ, जिया हुआ है। तो ऐसा सोचिए भी मत कि कोई आपको याद नहीं कर रहा होगा। और जब भी याद आएगी तो आपको इस तरह की चीज़ें, जब बहुत एक्सट्रीम लेवल पे याद चली जाती है तब फिर ये सपने आना, उनका नाम दिखना, डेट ऑफ बर्थ दिखना, कुछ एंजल नंबर्स दिखना, कुछ ऐसे उनकी स्मेल आना, उनके ऑर्डर you know body से रिलेटेड, बहुत आप बहुत बार बहुत लोगों ने फील भी किया होगा। एकदम से ऐसा लगेगा कि उनकी प्रेजेंस, उनके टच को फील कर पाओगे, एकदम से ऐसा लगेगा कि उनकी आवाज़ कहीं से सुनाई दी, ठीक है, आपको ऐसा लगेगा आप मार्केट में हो और एकदम से ऐसा फील होगा कि किसी ने आवाज़ दी और उन्हीं की आवाज़, और आप ढूँढने लगोगे, ऐसा कुछ होता है एंड हंड्रेड परसेंट होता है। सो ये सारी निशानियां हैं, जब कोई आपको याद करता है तो आपको फील होता है, और आप जब सेम चीज़ आप याद करोगे तो उधर ऐसा सेम फील होगा।
So that's all and yes, खुद उन आप अपनी याद कैसे दिला सकते हो उनको, इसके लिए एक मेडिटेशन है, वो करके देखना आप लोग, डेफिनेटली आपको उसका रिजल्ट मिलेगा, बिकॉज बहुत से लोगों को मिल रहा है, बहुत सारे लोगों को मिल रहा है और उसका लिंक मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूँगी ताकि आप लोग उसका बेनिफिट उठा सकें। So that's all guys, thank you so much, God bless you all.